नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल के उपर आज की ये वीडियो ऑप्शन्स बायर के लिए काफी खास होने वाली है क्योंकि मैं बात करने वाला हूँ एक यूनिक फीचर के बारे में जो धन प्लाटफॉर्म प्रोवाइड करता है और वो फीचर है फ्लैश ट्रेड का जैसे की आप सबको पता है धन ने ओप्शन्स ट्रेडर के लिए एक डेडिकेटड प्लाटफॉर्म बनाया है और मल्टीवल फीचर रिलीज किये है जैसे की स्ट्राटजी बिल्डर हो गया ओप्शन चेन हो गया मल्टी स्ट्राइक ओवाई चार्ट हो गया और बहुत सारे फीचर इन्होंने हमें दिये है आज हम उसी में से एक फीचर के बारे में बात करेंगे जो की ऑप्शन बायर के लिए काफी मददगार सावीत हो सकता है और उसका नाम है फ्लैश ट्रेड दोस्तो हम सभी लोग मार्केट में डिफरेंट डिफरेंट इन्डाइसेस को ट्रैक करते है जैसे निफ्टी 50 हो गया, बैंक निफ्टी हो गया, फिर निफ्टी हो गया, निफ्टी मिड कैप हो गया या फिर और कोई भी लेकिन इंडेक्स खुद ट्रेड नहीं होते ये तो आपको पता है इसके लिए आपको nifty 50 का future या फिर bank nifty का future trade करना होता है लेकिन अगर आप nifty 50 के futures में trade करते हो तो आपको margin या फिर जो पैसा होता है वो बहुत ज़्यादा लगता है तो इसके लिए हमारे पास एक ही परियाय उपलब्ध होता है और वो है options trading का लेकिन options trading में भी बहुत सारे problems आते हैं जैसे कि कौन सी strike price select करनी है उसका premium कितना है ATM, ITM, OTM, bla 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 बहुत सारी चीज़े होती है इसी परेशानी को solve करने के लिए धन ने flash trader ये feature build किया है अब देखते हैं ये feature किस तरीके से हमें मदद कर सकता है सबसे पहले तो धन के website के उपर आ जाना है web.dhan.co इसके उपर आपके screen के उपर ये सारी चीज़े दिखाई दे रही है अब यहाँ पर आने के बाद आपको सबसे पहले जाना होता है orders के section में orders के section में आपको different different यहाँ पर orders दिखाई देंगे जैसे हमारे previous order आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे है और इसी में flash का option आपको दिखाई देता है अब जैसे ही हम इस flash के options में आते है हमें 3 order flash दिखाई देते है सबसे पहला है ATM फिर highest OI और top trader इसी के साथ साथ आपको indices कौन सा select करना है इसके बारे में भी यहाँ जानकारी मिलती है जैसे nifty 50 हो गया bank nifty हो गया या फिर fin nifty हो गया इन में से आप indices select कर सकते है इसके अलावा अगर आप कोई stock search करना चाते है तो इस search box में आप stock भी search कर सकते है जैसे कि हमने TCS select किया तो TCS का पूरा यहाँ पे data आ गया है फिलाल तो हम nifty 50 की पे ही रहते है उसके बाद आपको गया कर रहा होता है कि आपको शिर्फ view select कर रहा होता है यानि कि market view जो है अगर आप bullish side में है तो आप bullish select कीजेगा तो आपके सामने सारे calls जो है वो दिखाई देंगे अब यह calls जो है वो at the money strike price के नीचे वाले तीन और at the money strike price के उपर वाले तीन यानि current market हम 22,475 अगर पकड़ेंगे तो उसके अलावा तीन strike price और उसके अलावा और तीन strike price आपके सामने available हो जाते हैं तो total 7 आपको यहाँ पे दिखाई देंगे strike prices जो की आप trade कर सकते है add the money के उपर select करेंगे तो यह देखो add the money के 50, 100, 1500 point उपर वाला मतलब 22,500, 22,450, 22,400, 22,350 यह strike price आपको दिखाई देंगे और plus 50, plus 100, plus 150 वाला भी options आपको यहाँ पे दिखाई देता है इसके साथ साथ आप अगर यहाँ पे expiry select करनी है तो expiry भी select कर सकते हो जैसे कि मैं 10 April की expiry select करूँगा और यहाँ पे हम highest OI select करते हैं highest OI में हमें क्या क्या चीज़ देखने के लिए मिलती है कौन सी strike price के उपर volume कितना ज्यादा है, OI कितना ज्यादा है, OI percentage, last trading price, change कितना हुआ है यह सारे details हमें यहाँ पे बता जलती है, अगर हम view जो है वो change कर देते हैं और bearish कर देते हैं तो यह call जो है वो अभी put में convert हो गए, अभी put का सारा data हमारे सामने available हो जाता है तो यह बहुत ही बड़िया तरीका है, आपका अगर strike price select करने का होता है, तो यह zap कर सकते हैं top trader में जाएंगे तो top trader में भी बहुत सारे जो top में trade हो रहे है options आपको दिखाई देंगे, आपके view की मदद से दोस्तो यह वाला feature आपको web and mobile app दोनों में ही मिल जाएगा, mobile application में आपको orders के section में जाना है उसके बाद flash के section में आपको add the money, highest oi और top rated यह सारी details देखने के लिए मिल जाएगी और इसके अलावा आपको execute instantly यह button यहाँ पे मिलता है, यह अपने आप में ही एक order window है जिसकी मदद से आप directly order execute कर सकते हैं, so mobile app में यह काफी cool है तो दोस्तों यह था हमारे options buyer के लिए quick and fast feature इसको आप बिलकुल use करना और मुझे comment में बताना कि आपको कैसा लगा यह नया वाला feature आज की वीडियो में इतना ही, वीडियो अगर पसंद आया हो तो please वीडियो को like जरूर कर देना, जाता स्यादा लोगों तक share कर देना कोई भी doubt हो इस feature के बारे में तो आप comment section में मुझे बिंदास पूछ सकते हो और channel को subscribe जरूर कर देना, धन्यवाद